घर में tulsi में होने वाले छोटे छोटे से बदलाव जीवन में शुभ अशुभ संकेतों के बारे में बताते हैं। इन संकेतों को कभी भी अनदेखा नहीं करना चाहिए। अगर आपको अपने घर की tulsi में ये संकेत दिखाई देते हैं तो जल्द से जल्द आपको उपाय कर लेना चाहिए। तो चलिए आज की इस वीडियो में जानते हैं tulsi हमें कौन से संकेत देती है और क्या उपाय हमको करने चाहिए। ये सब जानने के लिए मैं आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल Satvik Mann में। हिंदू धर्म शास्त्र में tulsi को लक्ष्मी का स्वरूप माना जाता है। tulsi को बेहद ही पवित्र पौधा माना जाता है। हर घर में tulsi की सुबह शाम पूजा की जाती है। tulsi पर शाम के समय दिया जलाया जाता है। कहते हैं tulsi का पौधा जिस घर में लगा होता है वहाँ साक्षात लक्ष्मी का वास होता है। इसे घर में लगाने से घर का वातावरण सकारात्मक होता है, घर पवित्र होता है। हिंदू धर्म में tulsi के पौधे को रोजाना जल अर्पित करने से लक्ष्मी की कृपा बनी होती है, वैकुंठ की प्राप्ति होती है। माना जाता है tulsimata को इंसान का उद्धार करने के लिए ही धरती पर भेजा गया है। tulsi bhagwanvishnu की सबसे अधिक प्रिय मानी जाती है। tulsi में Maa laxmi का वास होता है। कहते हैं जिन घरों में tulsi का पौधा होता है उनके ऊपर bhagwanvishnu की कृपा के साथ साथ लक्ष्मी की कृपा भी बनी रहती है। tulsi घरों में सुख शांति समृद्धि प्रदान करती है। जो इंसान डेली tulsi की सुबह पूजा करते हैं, सुबह जल चढ़ाते हैं और शाम के समय दिया जलाते हैं, उस घर में कभी भी लक्ष्मी की कमी नहीं होती। शास्त्र के अनुसार tulsi के पौधे के काफी महत्व बताए गए हैं। कहते हैं tulsi घर में आने वाली मुसीबतों के बारे में संकेत देती है। घर पर कोई भी मुसीबत आने वाली होती है तो उस घर में सबसे पहले tulsi सूख जाती है। tulsi हमें देती है ये संकेत, अगर घर में tulsi का पौधा अचानक से सूखने लगे या फिर उसके पत्ते झड़ने लगे तो समझ लेना चाहिए कि घर पर कोई संकट आने वाला है। या तो tulsi सर्दी के मौसम में सूखती है, अगर बिना वजह tulsi सूख रही है, बिना मौसम के tulsi सूख रही है तो ये किसी मुसीबत की ओर संकेत करती है। शास्त्र कहता है tulsi का पौधा सूखने से घर में दुख और दरिद्रता आती है, इसीलिए tulsi के सूखे पौधे को तुरंत हटाकर उसकी जगह पर नया tulsi का पौधा लगा देना चाहिए। और tulsi का पौधा हमेशा बृहस्पतिवार के दिन लगाना चाहिए, यानी कि गुरुवार के दिन लगाना इसको शुभ होता है। रविवार को, एकादशी के दिन या सूर्य ग्रहण के दिन tulsi का पौधा घर में नहीं लगाना चाहिए। tulsi के सूखे हुए पौधे को किसी बहते हुए जल में प्रवाहित कर देना चाहिए। घर में यदि tulsi का नया पौधा लगाते हैं और बार-बार tulsi सूख जाती है तो ये संकेत होता है कि आपके घर में पितृदोष है। शास्त्र कहता है ऐसे में आपको गरीबों को, ज़रूरतमंदों को दान करना चाहिए। गरीबों को, ज़रूरतमंदों को दान करने से पितृदोष खत्म होता है। शास्त्र के अनुसार tulsi का पौधा सही दिशा में लगाने से घर में Maa laxmi का वास होता है, इसीलिए tulsi को हमेशा उत्तर या उत्तर पूर्व दिशा में लगाना शुभ माना जाता है। यदि उत्तर पूर्व दिशा में नहीं आपका बन रहा है tulsi लगाने के लिए तो आप इसे पूर्व या उत्तर दिशा में भी लगा सकते हैं। tulsi का पौधा कभी भी भूलकर दक्षिण दिशा में नहीं लगाना चाहिए। दक्षिण दिशा में tulsi का पौधा लगाने से आर्थिक तंगी का सामना करना पड़ता है। tulsi के पौधे को जिस भी कोने में आप रख रहे हैं वहां पर साफ सफाई का विशेष ध्यान रखें और रविवार के दिन tulsi के पौधे में जल नहीं चढ़ाना चाहिए, न ही tulsi की पत्तियां तोड़नी चाहिए। माना जाता है रविवार के दिन tulsimata bhagwanvishnu जी के लिए निर्जला व्रत रखती हैं। ऐसे में यदि आप उन पर जल चढ़ाते हैं तो उनका व्रत खंडित हो जाता है और bhagwanvishnu की कृपा आपको प्राप्त नहीं होती।
शास्त्र कहता है रविवार के दिन tulsi के पौधे में जल चढ़ाने से जीवन में नकारात्मक शक्तियों का वास होता है, घर में नकारात्मक ऊर्जा का वास होता है, घर में कलह क्लेश बढ़ता है और माता लक्ष्मी रूठ जाती हैं, उस घर से Maa laxmi चली जाती हैं। तो इसीलिए रविवार के दिन tulsi पर ना तो जल चढ़ाए ना ही tulsi के पत्ते तोड़ने चाहिए। रविवार के अलावा एकादशी तिथि पर भी tulsi के पौधे पर जल चढ़ाना और पत्ते तोड़ना वर्जित माना जाता है। कहा जाता है कि Tulsi Vivah Bhagwan Vishnu के स्वरूप शालिग्राम के साथ हुआ था, इसी वजह से devtaoni Ekadashi के दिन tulsimata और शालिग्राम के विवाह का आयोजन किया जाता है। माता tulsi प्रत्येक एकादशी तिथि के दिन Bhagwan Vishnu के साथ निर्जला व्रत रखती हैं, इसीलिए एकादशी पर भी ना तो जल चढ़ाने की परंपरा है और ना ही tulsi के पत्ते तोड़ने की परंपरा है। गुरुवार के दिन tulsi की जड़ में कच्चा दूध चढ़ाने से Bhagwan Vishnu की कृपा बनी रहती है। tulsi पर जल अर्पित करना बेहद ही शुभ माना जाता है। ऐसा करने से घर में सकारात्मक ऊर्जा का वास होता है। इसीलिए tulsi पर जल चढ़ाते समय ओम ओम मंत्र का ग्यारह या इक्कीस बार जाप करना शुभ माना जाता है। इससे बुरी नज़र से बचाव होता है और घर में धन धान्य की भी वृद्धि होती है। एक समय ऐसा आता है जब tulsi पर मंजरी आती है, तो ऐसे में तुल-, मंजरी को tulsi से अलग कर देना चाहिए, नहीं तो tulsi बीमार होकर सूख जाती है। कहते हैं जब जब यह मंजरी tulsimata की शीश पर आती है तब तब घर में घोर कष्ट आता है। इसीलिए tulsi पत्ता, दल और मंजरी तोड़ने से पहले tulsi की आज्ञा ज़रूर लेनी चाहिए और रविवार एकादशी को ये कार्य बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए। नाखूनों से tulsi को नहीं तोड़ना चाहिए और शाम के समय जब भी आप tulsi पर दिया जलाएं तो उसके नीचे चावल का आसन ज़रूर लगाएं। ये थे tulsi से जुड़े उपाय और किस तरीके से tulsi घर में आने वाली मुसीबतों से संकेत देती है, उनको समझकर पहले ही आप छोटे-छोटे से उपाय कर लें। उम्मीद करती हूँ वीडियो में दी गई जानकारी आप सबके लिए यूज़फुल होगी। वीडियो अगर पसंद आई और आपको लगा हो कि आपको कोई जानकारी मिली है तो वीडियो को फ्रेंड फैमिली के साथ में लाइक शेयर करना ना भूलें। चैनल पे पहली बार मेरी आवाज़ सुन रहे हैं, सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें ताकि ऐसी ही और वीडियो जानकारी आपको समय से मिल सके। चलिए मिलती हूँ नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक स्वस्थ रहिए, खुश रहिए।